Good morning friends, welcome to my channel science learner. आज की इस वीडियो में आपको मिले, मिलेगा important question from HECP D pharma first year वालों के लिए जिन्होंने एडमिशन 2020 में लिया है और उनका एग्जाम अब जनवरी में है। तो जैसे कि आपको मैंने कहा था कि चैप्टर वाइज आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो एक्सपेक्टेड है, जो ज़्यादातर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उस पर आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा और मैं थोड़े जो दो या तीन जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है उसको मैं एक्सप्लेन भी कर दूंगी। तो इसमें भी और साथ में आपको अपडेट्स भी मिलेंगे, यानी कि डी फार्मेसी या बी फार्मेसी से रिलेटेड कोई भी अपडेट अगर आ रही है राजीव गांधी यूनिवर्सिटी से या फिर फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया से, पीसीआई से, तो वो भी आपको बीच बीच में मिलता रहेगा। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट कर देते हैं। और ये क्वेश्चन आप क्वेश्चन पेपर उठा के देखेंगे तो ये क्वेश्चन कभी भी आता ही आता है। What is fracture, fracture किसको बोलते हैं, इसके टाइप्स कितने हैं और इसके सिम्टम्स क्या क्या हैं और इसमें हम कौन सा First Aid दे सकते हैं। ये थर्ड चैप्टर में से है जिसका नाम क्या है, First Aid है। तो जल्दी से देख लेते हैं फ्रैक्चर होता क्या है। तो फ्रैक्चर को हम डिफाइन करते हैं कि ब्रोकन बोन, यानी कि अगर हड्डी टूट गई तो उसी को हम फ्रैक्चर बोल देते हैं, या फिर उसमें कोई क्रैक आ गया, बोन में क्रैक आ गया तो भी उसको हम फ्रैक्चर बोलते हैं। इसके साइन एंड सिम्टम्स क्या होते हैं, तो जहाँ पर भी हमारी हड्डी टूटी रहती है या फाइन फ्रैक्चर आता है वहाँ पे स्वेलिंग हो जाता है, यानी कि सूजन आ जाता है। फिर उसके बाद वहाँ पे सीवियर पेन होता है, बहुत ज़ोरदार दर्द होता है। फिर टेंडरनेस वहाँ सख्त हो जाता है और वहाँ के बोन डिफॉर्मिटी हो जाता है, यानी कि शेप बदल जाता है। अगर ज़्यादा उस ब्रोकन हो गया, ज़्यादा टूट गया तो वो मसल से बाहर भी आ जाएगा, तो वो दिख के भी आएगा, तो उसका स्ट्रक्चर डिफरेंट हो जाएगा। डिसलोकेशन भी हो जाता है, यानी कि जो जगह है हड्डी की, सपोज यहाँ शोल्डर पे रहता है तो ये शोल्डर में जब डिसलोकेशन है यानी कि जगह हट जाती है, सरक जाती है, तो वो दिखने में भी वो डिफरेंट शेप का दिखने लगता है। अब टाइप्स ऑफ फ्रैक्चर्स कितने होते हैं, यानी कि फ्रैक्चर कितने तरीके के होते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो तीन तरह के फ्रैक्चर्स होते हैं। First is closed fracture, second is compound fractures and third is complicated fracture. अब क्लोज्ड फ्रैक्चर यानी कि जो सिंपल वाला फ्रैक्चर, फाइन फ्रैक्चर आ गया, तो इसको हम कैसे डिफाइन करेंगे? Bone is broken beneath the skin but without the injury to the skin. ये फ्रैक्चर उस टाइप का फ्रैक्चर होता है हल्का फुल्का, यानी कि हमें फाइन फ्रैक्चर आ गया लेकिन ऊपर का स्किन और मसल्स बिल्कुल सही सलामत है, उसमें कुछ भी डैमेज नहीं हुआ, सिर्फ बोन में सिर्फ फ्रैक्चर आया, उसको एक क्लोज्ड फ्रैक्चर बोलते हैं। ये सबसे सिंपल वाला फ्रैक्चर है, यानी कि ये इतनी सिवियरिटी नहीं है। सेकंड जो है वो कंपाउंड फ्रैक्चर है, अभी धीरे धीरे बढ़ते जा रहा है। कंपाउंड फ्रैक्चर यानी कि बोन में भी ब्रोकन हो जाता है, यानी कि बोन भी टूट जाती है, हड्डी भी टूट जाती है और साथ साथ में मार भी लग जाता है। यानी कि जैसे हम जा रहे थे साइकिल से, हम गिर गए, हम गिरे तो बोन तो फ्रैक्चर हुआ ही हुआ, साथ में जो ऊपर का मसल्स था, जिस जगह पे हमें मार लगा, जिस जगह में चोट लगी, और वहाँ का मसल्स भी रैप्चर हो गया और वहाँ का स्किन भी रैप्चर हो गया। तो इसमें तीन तीन चीज़ खराब हो गई, एक तो बोन टूट गया, हड्डी टूट गई, फिर मसल्स वहाँ का वाउंड हो गया, जख्म आ गया और स्किन भी। अब ये जो कॉम्प्लिकेटेड है थर्ड, ये तो सबसे खतरनाक है। जैसे कि बहुत खतरनाक जब एक्सीडेंट होता है तो क्या होता है उसमें, उसमें हड्डी तो टूटती ही टूटती है, मसल्स भी और वहाँ का वो भी, और साथ में कोई ऑर्गन भी खराब हो जाता है। यानी कि ऐसा एक्सीडेंट हुआ, कोई लोहा वगैरह या कोई शूटिंग वगैरह हो गया या कुछ भी कोई चीज़ अंदर घुस गई, कोई इंस्ट्रूमेंट घुस गया, तो क्या होगा, वहाँ की हड्डी भी टूटेगी, वहाँ का मसल्स भी खराब होगा, वहाँ का स्किन भी, और साथ साथ में कोई ऑर्गन भी, जैसे कि कोई, अम, बंदूक की गोली चली गई तो ऑर्गन यानी कि हार्ट में चला गया तो हार्ट भी खराब हो गया, तो अब हार्ट भी रिपेयर करना है, वहाँ के रिब्स भी करना है और वहाँ का स्किन और मसल्स भी। तो जब वाइटल ऑर्गन भी डैमेज हो जाता है तो उस टाइप के फ्रैक्चर को क्या बोलते हैं, कॉम्प्लिकेटेड फ्रैक्चर बोलते हैं। अब नेक्स्ट हम देखेंगे स्लाइड पे कि इसको हम कैसे ट्रीट कर सकते हैं, यानी First Aid हम कैसे दे सकते हैं। डॉक्टर को मिलने से पहले या डॉक्टर के आने से पहले जो हम थोड़ी बहुत मदद दे सकते हैं पेशेंट को, उसी को बोलते हैं क्या, First Aid ट्रीटमेंट। अब इसमें सबसे पहले क्या है कि जहाँ पर भी फ्रैक्चर हो गया उसको अननेसेसरी उसको हिलाया डुलाया ना जाए। जैसे पैर में अगर फ्रैक्चर हो गया तो पैर को उसी पोजीशन पर रा-, रहने दिया जाए। अगर कोई ब्लीडिंग वगैरह हो रही है तो कोई कपड़ा है या कोई स्टेरिलाइज ड्रेसिंग है तो उसको क्या करना चाहिए, बांध देना चाहिए ताकि वो खून जो जा रहा है उसको हम रोक सकें। और तीसरा जो है कि fracture is suspected, do not give anything to the victim. अगर, अ, फ्रैक्चर हो गया है तो डॉक्टर से मिलने से पहले, डॉक्टर के आने के पहले हम उनको कुछ खिलाएँ पिलाएँ ना। If the victim is suffering from the shock, अगर शॉक भी लग गया, कुछ सदमा लग गया है या अनकॉन्शियस हो गया है, तो शॉक में जो ट्रीटमेंट हम देते हैं वो हम दे सकते हैं, First Aid. एंड नेक्स्ट है कि टेक द विक्टिम, और जितना जल्दी से जल्दी हो सके हमें, अ, जो विक्टिम है, जो पेशेंट है, उसको हॉस्पिटल पहुंचाने की कोशिश करनी चाहिए। अब इसमें है कि स्पेशल ट्रीटमेंट हम कैसे दे सकते हैं, यानी कि अगर सर पे मार लग गया, अगर हमारे स्कल डैमेज हो गया, है ना, जहाँ हम हेलमेट पहनते हैं, तो उसको हम कैसे, अ, उसको हम कैसे First Aid दे सकते हैं। सेकंड है कि अगर नेक या स्पाइन कॉर्ड में हो गया, स्पाइनल कॉर्ड में हो गया तो हम कैसे दे सकते हैं। तो फर्स्ट जो है कि अगर स्कल में हो गया, यानी कि हमारे स्कल में अगर मार लग गया तो अंदर जो ब्रेन है वहां पर भी अगर कुछ मार लग गया तो सबसे पहले वो पेशेंट अनकॉन्शियस हो जाएगा, बेहोश हो जाएगा, ब्लीडिंग जाना, खून जाना शुरू हो जाएगा नाक से, मुंह से और, आ, कानों से, और हो सकता है कि वो जो पेशेंट है उसके मसल्स भी पैरालाइज हो जाए, यानी कि सेंसि-, सेंसिटिवनेस खत्म हो जाए, यानी कि असर वहाँ पे वो चाहे तो भी वो, अ, हाथ पाँव नहीं हिला पा रहे, यानी कि पैरालाइज हो गया है। नेक्स्ट हम क्या उसकी मदद कर सकते हैं, हम क्या उसको First Aid दे सकते हैं, तो do not move the victim unless necessary, यानी कि एम्बुलेंस आने तक या डॉक्टर तक हम जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके हम विक्टिम को ना हिलाएं इतना ज़्यादा, ठीक है। अगर नेक्स्ट है कि अगर फेस कलर जो रेडनेस हो गया, यानी कि ज़्यादा उसका चेहरा, अ, लाल दिख रहा है, यानी कि बहुत ब्लड एक्यूमुलेट हो गया, जमा हो गया है, तो उसके चेहरे पे अगर ज़्यादा रेडनेस आ गया है तो उसका मतलब हो गया है कि हम क्या करेंगे कि उसके सर को थोड़ा ऊपर करने की कोशिश करेंगे। जैसे हम तकिया वगैरह दे करके, पिलो दे करके हम थोड़ा सर ऊपर करते हैं तो वैसे ऊपर कर देना है। नेक्स्ट क्या है कि, अ, लूज क्लोथ जो नेक है, चेस्ट है या ट्रंक है वो दे करके हम थोड़ा उसका पैर को ऊपर कर सकते हैं। अगर अगर चेहरे पे ब्लीडिंग नहीं दिख रही है, पेल दिख रहा है तो, ठीक है ना। नेक्स्ट क्या है कि do not give anything by the mouth, कुछ भी खाने पीने की चीज़ें उन्हें ना दिया जाए। और अगर नेक में या स्पाइन में अगर फ्रैक्चर हो गया है तो वही सेम चीज़ है कि हम ज़्यादा पेशेंट को हिलाए डुलाए ना, उनका कंडीशन देखें, अगर कहीं से ब्लीडिंग वगैरह हो रही है तो उसको रोकने की कोशिश करें और जल्द से जल्द एम्बुलेंस बुलाएं, जल्द से जल्द नियर बाय कोई हॉस्पिटल है वहाँ पे उनको पहुँचाने की कोशिश करें। नेक्स्ट ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत बार आ चुका है कि स्नेक बाइट अगर किसी सांप ने काट लिया तो हम इमरजेंसी ट्रीटमेंट, हम First Aid ट्रीटमेंट क्या दे सकते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा इंट्रोडक्शन पहले दिया हुआ है कि इतने स्पीशीज होते हैं, पैंतीस सौ स्पीशीज स्नेक के होते हैं, उसमें से सारे के सारे जितने भी सांप होते हैं वो पॉइजनस नहीं होते। तकरीबन दो सौ पचास ऐसे सांप है जो बहुत पॉइजनस है, उसमें का थोड़े नाम यहाँ पे दिए हुए हैं कि वाइपर है, कोबरा है, है ना, और जितने भी समंदर के सांप होते हैं वो पॉइजनस होते हैं। और in the cobra snake bite symptoms seen, अगर कोबरा ने काटा है तो वो जो पेशेंट है वो नींद में जाएगा, उसके, उसका जो पैर है वो भी धीरे धीरे कमज़ोर होते जाएगा और उसका पैर भी, जहाँ पैर पे अगर काटा है तो पैर पैरालाइज होने की आ, हो, हो जाएगा और सेलिवेशन होगा, यानी कि झाग मुंह से निकलना शुरू हो जाएगा, ज़बान का भी पैरालिसिस हो सकता है या फिर निकलने में उसको मुश्किल होगी या फिर अब आवाज़ भी निकलना बंद हो जाएगा, वो बात भी नहीं कर पाएगा और धीरे धीरे कोमा में जा कर के रेस्पिरेशन धीरे धीरे ख़त्म होते होते हार्ट भी धीरे से स्टॉप हो जाता है अचानक और आदमी ख़त्म हो जाता है। तो ये क्या है, कोबरा की निशानी है। और दूसरा जो है ये वाइपर स्नेक की निशानी क्या है कि जहाँ पे वो काटता है वहाँ पे स्वेलिंग आ जाता है, वहाँ पे दर्द होता है और पेट में भी दर्द होता है, उल्टी आती है और धीरे धीरे बेहोश होता जाता है आदमी और बॉडी टेम्परेचर बढ़ता है, जैसे फीवर में बॉडी टेम्परेचर बढ़ता है वैसे बढ़ता है। हो सकता है कि दांत के मसूड़ों से खून वगैरह आना शुरू हो जाए या रेक्टम से या फिर जहाँ पे सांप ने काटा हो। अब हम क्या ट्रीटमेंट दे सकते हैं, तो सबसे पहले तो हमें पूरी पूरी कोशिश करनी चाहिए कि डॉक्टर के पास जल्द से जल्द पहुंचा जाए पेशेंट को लेकर के। यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि एश्योर the patient, सबसे पहले पेशेंट को तसल्ली देना चाहिए, उसको पैनिक नहीं होना चाहिए, उसको ये तसल्ली देना चाहिए कि आप ठीक हो जाएंगे, जल्दी ठीक हो जाएंगे, है ना, सांप ज़्यादा जहरीला नहीं था, मतलब उसको पूरी पॉजिटिविटी देने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट क्या है, अप्लाई वेरी फर्म प्रेशर, और जिस एरिया पे सांप ने काटा है वहाँ पे थोड़ा प्रेशर लगा करके वहाँ का पॉइजन निकालने की कोशिश करेंगे। फिर क्या है कि टर्निक इज यूज्ड, यानी कि जहाँ पे सांप ने काटा है, सपोज यहाँ पे सांप ने काटा है या पैर में ही ज़्यादा मोस्टली काटते हैं, तो जो उसका अपर एरिया है वहाँ पे कुछ किसी चीज़ से, रस्सी से या कुछ भी हमारे पास कपड़ा है उसे बांध देंगे। जैसे कि हम जाते हैं ना ब्लड टेस्ट के लिए तो एक बेल्ट बांध दिया जाता है ताकि हमारा ब्लड ज़्यादा सर्कुलेट ना हो, तो जो भी पॉइजनस ब्लड है वो मेन सर्कुलेशन में नहीं जाना चाहिए, वो हार्ट तक नहीं पहुँचना चाहिए, क्योंकि वो धीरे धीरे ब्लड, पॉइजनस ब्लड क्या होता है, क्लॉट होना शुरू हो जाता है, जमना शुरू हो जाता है। इसलिए जो एरिया में काटा है उस एरिया के ऊपर और नीचे हमें किसी चीज़ से टाइट बांध देना चाहिए। अब यहाँ पे कि अगर स्नेक बाइट काट, मतलब किसी सांप ने काट दिया तो सबसे पहले वो स्नेक की पहचान अगर हम पेशेंट के साथ हैं तो वो स्नेक को पहचान भी लेना चाहिए कि उसका कलर कै, कैसा था, उसके स्किन पे जो टेक्सचर बने हुए थे वो कैसा था, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन जब डॉक्टर हमसे पूछता है और हम दे देते हैं तो वो पेशेंट को एग्जैक्ट वो जो उसकी काट होती है, वो जहर की काट होती है, हम जो एंटीडोट होता है वो डॉक्टर दे पाता है, वो डॉक्टर पहचान पाता है। तो इसलिए अगर वो पेशेंट के साथ ही था तो वो स्नेक को पहचानने की कोशिश करे। दूसरा क्या है कि जो एंग्जाइटी वगैरह यानी कि उनको नॉर्मल रखने की कोशिश किया जाए। किल the snake, और जैसे अगर भीड़ वगैरह है तो उनको बोल दिया जाए कि ये स्नेक को मार करके हॉस्पिटल तक लेकर के आओ ताकि उसकी हम पहचान कर सकें, और बाकी के जो लोग हैं जो उन, वो उनको फटाक से पहले हॉस्पिटल पहुंचाए। और ये तो बात की बात है कि स्नेक को पहचाना जाए या उसका कम से कम फोटो खींच लिया जाए, कुछ भी ऐसी चीज़ जिसका हम आइडेंटिफिकेशन हम डॉक्टर को दे दिया जाए। लेकिन हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए कि हम विक्टिम को जल्दी से जल्दी हम डॉक्टर के पास पहुंचाए और उनको जो एंटीडोट है वो लगाया जाए। अब अगर कोई पॉइजनस स्नेक ने काटा है तो क्या होगा, उसके जो दो टू फेंजेस है, फेंजेस यानी कि जो दांत, जो उसके नुकीले दो दांत होते हैं और वो कम से कम वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर से टू सेंटीमीटर तक गहरे हो सकते हैं। तो अगर वो गहरे दो दांत के निशान दिख रहे हैं और साथ में स्क्रैचेस भी दिख रहे हैं तो इसका मतलब है कि वो जो स्नेक था वो बहुत जहरीला था। अगर वो नहीं जहरीला होगा तो उसके वो दो फेंजेस यानी कि वो दांत के उतने गहरे निशान नहीं दिखेंगे। और उसके बाद थर्ड पॉइंट क्या है कि बर्निंग सेंसेशन होता है, यानी कि दर्द के साथ साथ जलन भी होता है वहाँ पे, और स्वेलिंग भी आ जाती है, और जो पेशेंट है वो कमज़ोरी फील करने लगता है, गिडीनेस यानी चक्कर वगैरह आने लगता है, या पैरालिसिस भी हो जाता है, अपाहिज जैसा भी हो जाता है अगर पैर वगैरह में जहाँ पर भी जो एरिया है वो पैरालाइज हो, धीरे धीरे होने लगता है। स्किन कलर वहाँ का चेंज होने लगता है, यानी कि ब्लूइश ब्लैक होना शुरू हो जाता है क्योंकि वहाँ खून जमना शुरू होता है। अब मैं इमरजेंसी ट्रीटमेंट हम क्या दे सकते हैं, तो सबसे पहले कपड़े से या कोई रस्सी से ऊपर और नीचे हमें बांध देना चाहिए ताकि वहाँ का ब्लड वहीं तक रुका रह जाए, वो मेन सर्कुलेशन में हद तक ना पहुँचे। दूसरा है कि हमें डॉक्टर के पास जल्द से जल्द पहुंचाना चाहिए और ब्लड फ्लो को रोकना चाहिए। तीसरा है कि जो पार्ट पे काटा है, जैसे कि पैर में काटा है तो पैर को ज़्यादा हिलाना डुलाना नहीं चाहिए, नहीं तो सर्कुलेशन जल्दी होगा। और फिर चौथा है कि अगर हमारे पास कोई ब्लेड है या कोई चाकू है तो उसको स्टेरिलाइज करके उस पर स्पिरिट वगैरह लगा करके हमें जो एरिया में जो स्नेक ने काटा है और आ, जो एक सेंटीमीटर या दो सेंटीमीटर गहराई हुई है उतना हमें भी गहराई से काट करके वहाँ के ब्लड को निकालने की कोशिश करना चाहिए। लेकिन ये सब बहुत जल्दी होना चाहिए होना चाहिए, हमें बिल्कुल लेट नहीं करना है। The patient is not allowed to sleep, और पेशेंट को बिल्कुल सोने ना दिया जाए, बीच बीच में उसको कॉफ़ी दिया जाए, यानी कि एम्बुलेंस में और डॉक्टर तक पहुंचने से पहले पहले ही जल्दी जल्दी हमें करना चाहिए। और अगर हो सके तो जहाँ पे काटा है वहाँ पे सोप और साबुन और पानी से हमें हम धो भी सकते हैं।
लेकिन ये सब करते हुए हमें घर में ही नहीं बैठना है, हमें डॉक्टर तक पहुंचना है। और नेक्स्ट है कि ये डॉक्टर देते हैं, क्या देते हैं, तो इंट्रावेनस यानी नस में या फिर मसल्स में वो इंजेक्शन देते हैं। किस चीज़ का इंजेक्शन देते हैं, तो एंटीवेनोम का, यानी कि वो जहर का काट देते हैं। इसलिए वो डॉक्टर सबसे पहले हमसे पूछते हैं कि कौन सा सांप था, किस तरह का था, क्या कलर था, बड़ा था, छोटा था, ये सारी इन्फॉर्मेशन हमें डॉक्टर को देनी पड़ती है। और as a pharmacist, as a medical line हमें ये सब First Aid हमें आना चाहिए और हमें ये सब चीज़ का नॉलेज होना चाहिए। और हमारे सिटी में ये इस तरह के कौन से हॉस्पिटल है जो इस तरह के पेशेंट का ट्रीटमेंट करते हैं, वो भी हमें नॉलेज रखना चाहिए, तभी हम अपने पेशेंट को बचा सकते हैं, तभी हम लोगों की मदद कर सकते हैं। तो ये तो इतना था, ये दो क्वेश्चन हो गए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमेशा आता है। और इसके साथ साथ ये छोटे मोटे डेफिनेशन आ जाते हैं कि what is First Aid, ये सारी चीज़ें आपको pdf में इसी वीडियो में मिल जाएगी। और साथ में एक अपडेट देना चाहती हूँ कि कुछ बच्चे पूछ रहे थे कि गवर्नमेंट सीट जो dpharma एडमिशन का है वो कब रिलीज हो रहा है, तो सात दिसंबर को हो गया है, सात दिसंबर से वो ओपन हो रहा है। आप साइट पे जा करके आप अप्लाई कर सकते हैं। और इससे पहले भी मैंने बहुत सारे वीडियो सर्कुलर निकाले हैं, जैसे कि एज लिमिट पे हो गया या फिर एग्जिट एग्जाम पे हो गया या फिर जो भी सर्कुलर्स हमें मिलते जाते हैं, क्योंकि कॉलेज जो होते हैं वो डायरेक्ट कांटेक्ट में होते हैं एग्जामिनिंग अथॉरिटी के या पीसीआई के, तो आपको वहाँ पे साइट पे मिले या नहीं मिले कॉलेज में हमारे पास आ जाता है। तो इसलिए जो भी अपडेट रहता है मेरे साथ आप बने रहिए, आपको जो भी अपडेट जैसे जैसे आता रहेगा आपको मिलता रहेगा। और कुछ भी आपकी तरफ से भी क्वेरीज है तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में लिखें। Till then take care and subscribe my channel, like my channel, and if any queries is there please uh, ask to me, I will try to uh, reply that uh, questions. और उसके साथ ही आपको धीरे-धीरे ये सारे जो दूसरे लेसन्स भी हैं hecp के वो आपको मिलते जाएंगे। थोड़ा डिले हो सकता है लेकिन ज़रूर मिलेगा, मैं तो अपनी तरफ से कोशिश करते रहूँगी। Till then please take care, thank you.